नमस्कार। तुलसी और तुलसी से जुड़ी हुई कुछ विशेष बातों की श्रृंखला में यह दूसरी वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर पित्त ज्वर की वजह से आपको घबराहट होती हो तो उसमें तुलसी का क्या रोल रहता है। साथ ही साथ इस वीडियो के आखिर में मैं आपको तुलसी से जुड़ी एक बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण और बेहद रोचक बात भी बताऊंगा, तो इस वीडियो को कृपया करके अंत तक देखें। तो पित्त ज्वर से अगर किसी भी रोगी को अत्यंत घबराहट हो रही हो तो उसे तुलसी के पत्तों का शरबत बनाकर पिलाना चाहिए। इससे उसकी घबराहट दूर हो जाती है एवं पित्त ज्वर ठीक हो जाता है। तो ये था आज का नुस्खा। अब तुलसी के बारे में एक रोचक बात। आमतौर पर तुलसी की पत्तियां हरी व काली होती हैं। तुलसी का पौधा 1 से 4 फुट तक लंबा होता है तथा इसकी पत्तियां 1 से 2 इंच लंबा, अंडाकार, आयताकार एवं ग्रंथि युक्त होती हैं। इसमें तीव्र सुगंध होती है। इसमें गोलाकार बैंगनी या लाल मंजरी के फूल लगते हैं। तुलसी के पौधे आमतौर पर मार्च या जून के महीने में लगाए जाते हैं और सितंबर अक्टूबर में इसमें बहुत ही सुगंधित मंजरियां लग जाती हैं। शीतकाल में इसके फूल आते हैं जो बाद में बीज के रूप में पकते हैं। तो धन्यवाद, ये था आज की वीडियो के लिए। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर करें, जिसको जरूरत हो उसको शेयर जरूर करें और कमेंट करना ना भूलें अगर कुछ भी कहना हो तो। धन्यवाद।